प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। तो अपने जो कर रहे थे बच्चों फिजिक्स का था चैप्टर नंबर फाइव जिसका नाम है विद्युत धारा, ठीक है। तो पार्ट नंबर थर्ड अपने आज इसका करने जा रहे हैं। जो अपना टॉपिक है उसकी परिभाषा अपने पिछले पार्ट में पढ़ ली थी, अब वो क्या होता है वो डिटेल में पढ़ेंगे। अपवाह वेग, ठीक है ना, इसको अपवहन वेग भी बोल देते हैं, कई जगह आपको अपवहन वेग लिखा हुआ भी मिल जाएगा। तो क्या होता है ये, क्या इसका फॉर्मूला होता है, वो सारा अपने इसमें discuss करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज की वीडियो। तो देखिए बच्चों, अपवहन वेग के बारे में आपने पिछली यानी वीडियो में लास्ट में एक परिभाषा पढ़ी थी और वही परिभाषा है अपवहन वेग की, उसको दोबारा पढ़ते हैं अपने यहाँ पे। क्या है अपवहन वेग की परिभाषा कि हम जानते हैं कि बाह्य विद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में, थोड़ा सा क्या करो एक बार डार्क, ठीक है ना, अब सही है डार्क मोड। तो देखो क्या है कि हम जानते हैं कि बाह्य विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर की उपस्थिति में चालकों के जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं वो विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में गति करना क्या कर देते हैं, प्रारंभ कर देते हैं। क्या होता है कि चालकों में आपको पता है कि जब अपने क्या कर देते हैं, किसी चालक पर विद्युत क्षेत्र लगा देते हैं तो जो उसके इलेक्ट्रॉन है उसके अंदर उपस्थित, वो क्या करेंगे, विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में गति करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना। इतनी बात आपने पढ़ी थी। इस समय इलेक्ट्रॉन की औसत चाल को अपवाह चाल या अपवाह वेग कहा जाता है, इसे वी डी से प्रदर्शित करते हैं। अब आप में से कई स्टूडेंट को ये लग रहा होगा कि सर आपने दोनों वर्ड कैसे यूज कर लिए यहाँ पर, ठीक है ना। तो अब आपको पता है कि जो वेग होता है वो एक सदिश राशि है और जो चाल होती है वो एक अदिश राशि है, ये तो पता है आपको। और अगर मैं क्या बात करता हूँ किसी सदिश राशि के परिमाण की, तो वो क्या होती है, उसकी कोई दिशा नहीं होती है। सदिश राशि में दिशा ही एक ऐसी चीज़ होती है जो क्या है, उसको सदिश बनाती है। अब उसमें से दिशा निकाल दें तो वो बची हुई चीज़ क्या है, एक अदिश की तरह व्यवहार करेगी। तो तभी यहाँ पे अपने दोनों टर्म यूज कर रहे हैं, चाल भी और वेग भी। अगर तो आप दिशा को साथ ले रहे हो तो उसको अपने अपवाह वेग बोल देंगे, और अगर दिशा साथ में नहीं ले रहे हो, ओनली उसका परिमाण ले रहे हो, तो उसको अपवाह चाल भी बोल देते हैं कई बार, ठीक है ना। दोनों ही नाम आपको इसके हिंदी में मिल जाएंगे। इंग्लिश में तो इसको Drift velocity बोलेंगे, ठीक है, बस वेलोसिटी है तो वेलोसिटी इसको बोलेंगे ड्रिफ्ट। और <clears throat> तो आपको समझ आया ये चीज़ कि इलेक्ट्रॉन पर जब विद्युत क्षेत्र लगाते हैं तो सारे इलेक्ट्रॉन क्या है कि विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में जाना प्रारंभ कर देते हैं। तो इलेक्ट्रॉन, सभी इलेक्ट्रॉनों की जो औसत चाल होती है, यानी सारे इलेक्ट्रॉनों की जो चाल होती है उनको जोड़ के और उनका औसत निकालें तो वो अपने पास क्या आ जाएगा, औसत वेग उनका क्या आ जाएगा, अपवहन वेग या अपवाह वेग उसे बोल देते हैं। अब नेक्स्ट जो है वो है अपवाह वेग और विद्युत क्षेत्र में अपने को संबंध निकालना है। पहला ये है, आगे अपने पढ़ेंगे, दो टॉपिक और पढ़ेंगे, उसमें एक तो आएगा कि अपवाह वेग और विद्युत धारा में संबंध, अलग-अलग राशियों के साथ इसके संबंध पढ़ेंगे, और एक इसका आएगा कि अपवाह वेग और विद्युत विभवांतर में संबंध। तो एक चीज आप यहाँ देख लो कि ये वाला जो मैंने वी लिखा हुआ है, जो इसका चिन्ह है, उसको स्मॉल वी डी से लिखते हैं।
देखो वो ये तो बड़ा भी हो जाता है, तो मैं स्मॉल को दिखाने के लिए क्या कर देता हूँ, ऊपर से ऐसे कुंडी सी मोड़ देता हूँ, ठीक है। तो आप भी ध्यान रखना। और पैरों में इसके क्या लगा देंगे, डी लगा देंगे। डी अपने को यहाँ पे ड्रिफ्ट को शो करता है, जो इसका इंग्लिश में नाम है Drift velocity, ठीक है। तो वी डी इसका क्या होता है, चिन्ह होता है स्मॉल वी डी। अब देखो आप में से कई स्टूडेंट ये सोचेंगे कि सर बुक में तो ये टॉपिक काफ़ी दिया हुआ है, बुक में ये देखो आपको मैं दिखा भी देता हूँ, बुक में काफ़ी थ्योरी दी हुई है यहाँ पर। अपवाह वेग ये यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये सब कुछ आया है यहाँ पर, बाकी आपको समझने की इसमें ज़रूरत नहीं है बच्चों, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्या है कि अपने देखते हैं नोट्स में ही। तो अब नेक्स्ट इसमें अपवाह वेग और विद्युत क्षेत्र में संबंध, तो ये भी आपको मैं बुक में यहाँ पे दिखा देता हूँ कि ये यहाँ पे अलग से टॉपिक नहीं दिया हुआ, मैंने इसको अलग टॉपिक बना दिया। अब यहाँ पे इतना ही लिखा हुआ कि अब हम अपवाह चाल या वेग और विद्युत क्षेत्र के मध्य संबंध ज्ञात करेंगे, ठीक है। ये संबंध यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। ऊपर वाला डायग्राम बनाना चाहिए, मैंने बता ही दिया था आपको कैसे टकराता है इलेक्ट्रॉन, उसी का डायग्राम है ये वाला, तो आप ये वाला भी बना सकते हो। तो अब देखो नेक्स्ट अपने स्टार्ट करते हैं इन दोनों के मध्य संबंध निकालना। तो आपको पता है कि जो विद्युत क्षेत्र में किसी इलेक्ट्रॉन पर जो बल लगता है वो बल का मान क्या होता है, F vector is equal to minus E E vector के बराबर होता है, ये होता है, ठीक है ना। ये आपने कल पढ़ा भी था भी ये वाला बल लगता है। अब इस बल लगने के कारण क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में चलना स्टार्ट कर देती हैं, ये भी आपने पढ़ा हुआ है, ठीक है ना, ये पढ़ा हुआ है ना आपने। तो अब होता क्या है देखो बच्चों कि इलेक्ट्रॉन क्या है, विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में चलना प्रारंभ कर देते हैं इससे, और उनका कुछ ना कुछ वेग बन जाता है। तो हर एक इलेक्ट्रॉन पर बल लगता है, बल से वो क्या है, उसकी गति में थोड़ा परिवर्तन होता है। तो गति में या वेग में जब परिवर्तन होता है तो उसको उससे अपने कह सकते हैं कि यदि इस बल से इलेक्ट्रॉन में ए त्वरण उत्पन्न होता हो, त्वरण उत्पन्न क्यों हुआ, त्वरण होता क्या है, वेग में परिवर्तन होता है। जब आपने इस पर क्या लगा दिया, इलेक्ट्रॉन पर एक विद्युत बल लगा दिया, तो उस बल से उसका क्या हो गया, वेग परिवर्तित हो गया। वेग परिवर्तित होने से उसमें त्वरण उत्पन्न हो गया। अब अपने मान रहे हैं कि यदि ए त्वरण उत्पन्न होता है और इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान स्मॉल एम है, तो इलेक्ट्रॉन पर बल तो ये लगना चाहिए, लेकिन अपने कह ये रहे हैं अभी ये वाला बल इस पे लगेगा, ठीक है ना। तो अब मतलब दोनों क्या है, एक ही बल को प्रदर्शित कर रही हैं ये वाली समीकरणें। तो अब अपने यहाँ से समीकरण एक और दो एक ही बल को क्या कर रही हैं, प्रदर्शित कर रही हैं। अतः M A vector is equal to minus E E vector के इक्वल, तो ए वेक्टर बराबर आपका minus E E vector upon में एम के क्या आ जाएगा, बराबर आ जाएगा। यानी ये अपने पास क्या आ गया, त्वरण का मान आ गया है, ठीक है ना, त्वरण आ गया अपने पास। अब नेक्स्ट अपने क्या करते हैं, अपने को निकालना है अपवहन वेग का मान। और अपवहन वेग आता कब है, जब आप विद्युत क्षेत्र लगा देते हो उस पर।
समझ आई? अब अपने मानते हैं कि देखो, यदि इलेक्ट्रॉन का प्रारंभिक वेग, कोई एक इलेक्ट्रॉन लेते हैं अपने, कोई भी धातु का एक इलेक्ट्रॉन, उस पर विचार करते हैं, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन लेके फिर उस फॉर्मूले को अपने सारे इलेक्ट्रॉनों पर अप्लाई कर सकते हैं, सारे इलेक्ट्रॉनों के लिए उसको लगा सकते हैं। एक इलेक्ट्रॉन लेते हैं, इसका वेग u है और टक्कर से तुरंत पहले t समय पर इसका वेग v है। भी आपने इसका प्रारंभिक वेग मान लो इलेक्ट्रॉन क्या है, यहाँ टकराता है और टकराने के बाद क्या है, इधर चला जाता है। तो इधर जाने से जो रास्ते में उसका, जब ये दूसरी टक्कर करने लगेगा, लास्ट पॉइंट पर इसका वेग तो मान लिया v, और जब टक्कर करके हटा यहाँ पे तो इसका वेग कितना मान लिया, u मान लिया आपने, ठीक है ना, u मान लिया। और ये टक्कर होती किससे है, आयन से होती है। मैंने कहा था इलेक्ट्रॉन की इलेक्ट्रॉन से टक्कर को नहीं गिनेंगे, आयन से टक्कर को गिनेंगे, अगर आपकी याद हो प्रीवियस वीडियो में, ठीक है ना। तो देखो क्या है कि अपने प्रारंभिक वेग u मान लिया और लास्ट वेग इसका v मान लिया, जब ये दूसरी टक्कर करने वाला होगा इलेक्ट्रॉन उस टाइम का। तो न्यूटन की गति का अपने प्रथम समीकरण लगा देते हैं यहाँ पे, तो v vector is equal to u vector plus a vector t, ये समीकरण लगाएंगे और आपको पता है a का मान ये वाला इसमें रख देंगे, तो v vector बराबर u vector minus e, e vector upon into में क्या आ जाएगा, t आ जाएगा, ये आ जाएगा। अब देखो उपर्युक्त समीकरण केवल एक इलेक्ट्रॉन हेतु है, ये वाली समीकरण तो अपने किसके लिए लगाई है, ओनली एक इलेक्ट्रॉन के लिए लगाई है। अब वो सारे इलेक्ट्रॉन जितने भी धातु में हैं उन सब के लिए अपने अगर निकालना चाहें तो अपने को क्या करना पड़ेगा, औसत मान लेना पड़ेगा वेग का। भी आपने v बराबर u plus A T लगा के क्या कर लिया आपने, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन का वेग निकाल लिया। अब सभी का निकालना है तो अपने को क्या लेना पड़ेगा, औसत। भी पहले का निकालो, दूसरे का निकालो, तीसरे का, सारों को जोड़ के और उसका क्या करो, औसत लो। तो अब औसत अपने वैसे ना लेके फिजिक्स में तरीका होता है कि ये वाला सिंबल लगा दो, ये औसत का है, ठीक है ना, इसको औसत मान का सिंबल बोल देते हैं। मतलब यहाँ पे आप v vector का औसत ले रहे हो, यहाँ इस u vector का औसत ले रहे हो और यहाँ इस समय का औसत ले रहे हो, क्योंकि विद्युत क्षेत्र तो वही है, सेम ही है, सारे इलेक्ट्रॉनों पर क्या है, या जो आवेश का मान है वो भी समान ही है और सारे इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान भी समान ही है। ये तो चलो कांस्टेंट राशि होगी। और टी का मान हर एक इलेक्ट्रॉन के लिए क्या होता है, अलग अलग होता है। टी क्या होता है, टक्कर करने में लगा समय है, एक टक्कर से दूसरी टक्कर में लगा लगने वाला समय है। तो अब देखो जब आप क्या करोगे कि इस v का औसत ले लोगे तो v तो क्या बन जाएगा, अब v क्या है, अंतिम वेग है, जब आपने विद्युत क्षेत्र अप्लाई कर दिया और वो इलेक्ट्रॉन गति करना स्टार्ट कर दिया और वो इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, अब टक्करें कर रहा है, उस टाइम जो टक्कर करने से पूर्व उसका वेग है। यानी आप ऐसे कह सकते हो कि v वाला वेग विद्युत क्षेत्र लगाने के बाद वाला वेग है। तो v वाला वेग क्या हो जाएगा, v d इस एवरेज मान को अपने क्या लिख सकते हैं, वी डी लिख सकते हैं, क्योंकि यही क्या बन जाएगी उसकी इलेक्ट्रॉन की Drift velocity या अपवहन वेग या अपवाह वेग बन जाएगा। अब इस you vector को अपने जीरो मानते हैं, मैंने यहाँ लिखा जीरो मानते हैं कि अब कारण क्या है कि मानते क्यों हैं जीरो, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का टक्कर के तुरंत बाद का प्रारंभिक वेग शून्य माना जा सकता है। भी अपने ऐसे मानते हैं भी ये एक बहुत बड़ा आयन है, ठीक है, पॉजिटिव आयन है मान लो, और इससे ये वाला इलेक्ट्रॉन टक्कर कर रहा है, तो जब ये वाला इलेक्ट्रॉन इससे टकराएगा तो ये क्या कह रहा है कि एक बार टक्कर के तुरंत बाद इलेक्ट्रॉन ऐसे थोड़ा भी तुरंत बाद ही भागना स्टार्ट कर देगा, एक बार वो रुक जाएगा और वेग को प्राप्त करेगा। जब इससे टक्कर करेगा ना, यहाँ पे जाके उससे टकराएगा एकदम से, तो उससे क्या होगा, ये, ये वाला इलेक्ट्रॉन इस पे बल लगाएगा तो ये वाला आयन इस पे, तो अब एक बार इलेक्ट्रॉन रुक जाएगा तो अपने ऐसा मानते हैं कि इलेक्ट्रॉन क्या होता है, टक्कर के पश्चात कुछ बहुत ही थोड़े समय के लिए रुक जाता है, उसको ही अपने प्रारंभिक वेग मान लेते हैं। और माना इसलिए बच्चों थोड़ी सी कैलकुलेशन आसान करने के लिए, और जब इसका एक्सपेरिमेंटली भी रिजल्ट निकाला वी डी का, तो वो भी इसी तरीके से आया, ठीक है ना। ये फॉर्मूला ऐसे डिराइव किया हुआ माना हुआ है, इसमें आप किंतु परंतु नहीं कर सकते भी सर हम तो नहीं मानते, जिस भी साइंटिस्ट ने ये फॉर्मूला बनाया है उसने अपने हिसाब से थ्योरी दी है और थ्योरी अपने पढ़ रहे हैं। जब, जब कहीं पे लॉजिक ना काम कर रहा हो और डायरेक्टली वो फॉर्मूला आपको दिया हुआ हो, वहाँ आप ऐसे नहीं कह सकते कि सर ये ऐसा कैसे हुआ। अब दो प्लस दो चार ही होता है, इसके बारे में आप पूछो सर प्रूफ दो हमें, तो दो प्लस दो चार ही होता है, तो मैं प्रूफ नहीं दे सकता वहाँ पे, ठीक है ना। आ, दो प्लस दो आपको सर मैं तो पाँच मानता हूँ, तो आप मान सकते हो उसको, लेकिन होता चार ही है। वैसे ये चीज़ है कि अपने you vector को जीरो मानते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। आपको मान लेना है, उलझन में नहीं पड़ना क्यों मानते हैं, कैसे होता है, वैसे होता है। You vector को जीरो मानते हैं। और वैसे भी ज़्यादातर जब गति की समीकरण लगाते हैं ना, you zero ही होता है हमेशा 99% केसों में, ठीक है। तो क्योंकि समस्त इलेक्ट्रॉन टक्कर के तुरंत बाद प्रारंभिक वेग शून्य माना जा सकता है, हम शून्य मानते हैं अपने। तो वी डी का मान जो आ जाएगा आपके पास, देखो वी डी का मान आपके पास minus E E vector into two आ जाएगा। तो यही आपके पास क्या आ गया, अब अपवहन वेग का मान आ गया बच्चों, ठीक है ना, अपवहन वेग। और एक चीज यहाँ पे और जुड़ रही है बच्चों, वो देखो क्या जुड़ रही है। देखो एक तो मैं बताना ही भूल गया क्या, कि इस समय का जब अपने क्या करते हैं औसत मान लेते हैं तो ये टो बन जाता है। और मैंने ऐसे ही कहा था कि देखो हर एक टक्कर में जो समय लगता है, मान लो पहली टक्कर होने में टी वन समय लगा, दूसरी में टी टू लगा, तीसरी में टी थ्री लगा, अलग अलग समय लगता है। अपने सारे समयों का क्या निकाल लेते हैं, औसत निकाल लेते हैं, और उस औसत समय को विश्रांति काल कह देते हैं, ठीक है ना। तो ये जो समय का औसत लेंगे जब अपने, तो वो अपने पास क्या आ जाएगा, विश्रांति काल आ जाएगा।
तो अब ये जो मान आ गया अपने पास वी डी वेक्टर का, ये minus E E vector into two आ गया। और अगर अपने अपवाह चाल लिखें, अब आपकी बुक में भी लिखा हुआ है, तो चाल में अब वेक्टर नहीं लगाते और ना ही ये नेगेटिव सिंबल लगाते हैं, डायरेक्ट इसका परिमाण लिख देते हैं बच्चों। अब ऊपर वाली जो समीकरण है वो तो वेग को दर्शा रही है। वेग का मतलब ये है भी जो जब अपने यहाँ पे नेगेटिव साइन ये दिखा रहा है भी जो इलेक्ट्रॉन पर जब अपने विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर लगाते हैं तो इलेक्ट्रॉन की गति है या उसका वेग है वो विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में गति करते हैं, या उसके वेग की दिशा क्या होती है विद्युत क्षेत्र के विपरीत। ये नेगेटिव साइन अपने को बता रहा है, ठीक है ना, इतनी बात समझ आ गई। और टो विश्रांति काल है, और जब अपने ओनली इसका परिमाण ले रहे हैं तो परिमाण लेने से क्या हो रहा है बच्चों, जो इसका डायरेक्ट मान आ रहा है, नेगेटिव नहीं लेते अपने साइन, ठीक है। वैसे तो परिमाण होना चाहिए लेकिन इसको अपवाह चाल अपने बोल देते हैं, आपकी बुक में दिया हुआ है बोलते हैं। अब समीकरण चार, ये जो ऊपर वाली समीकरण प्रदर्शित करती है कि इलेक्ट्रॉन के अपवाह के वेग की दिशा, इलेक्ट्रॉन के अपवाह वेग की दिशा लगाए गए विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर के क्या होती है, विपरीत होती है, ठीक है ना। तो अब आपको एक चीज़ तो पता लगी भी इलेक्ट्रॉन की दिशा विपरीत आ रही है। अब अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं कि जो आपके पास एक चालक है और उस चालक में जो विद्युत धारा प्रवाहित करने में आयन आयन योगदान दे रहे हैं अपना, ठीक है ना, कोई विद्युत अपघट्य मान लो आप, उसमें क्या है कि जो प्लस आयन है वो विद्युत धारा का चालन कर रहे हैं, तो अब उन प्लस आयनों पर विद्युत क्षेत्र के द्वारा लगाया गया बल क्या होगा, या उन प्लस आयनों का अगर मैं आपको कहूँ अपवाह वेग क्या होगा, तो आप कहोगे कि सर जो प्लस आ, उसका अपवाह वेग क्या होगा, अगर मैं यहाँ पे लिखूं प्लस आयनों के लिए, किसके लिए, पॉजिटिव आयनों के लिए, तो यहाँ पे अगर मैं फॉर्मूला लिखूं तो यहाँ तो आ जाएगा Q, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास E, Q तो उस पर चार्ज आ जाएगा और नीचे उनका द्रव्यमान और इनटू में टो उनका विश्रांति का, Q यहाँ पे चार्ज आ जाएगा। और यहाँ पे अगर मैं वेक्टर लगाऊं तो वेक्टर के लगाते समय यहाँ पे नेगेटिव साइन नहीं आएगा। मतलब अगर तो आपके पास इलेक्ट्रॉन के लिए अपवाह चाल लिख रहे हो फिर तो नेगेटिव साइन आएगा वेक्टर फॉर्म में, और अपवाह वेग लिख रहे हो सॉरी, और अगर आप पॉजिटिव चार्ज के लिख रहे हो तो नेगेटिव नेगेटिव साइन नहीं आएगा। क्योंकि अगर मैं मान लो कि आपको कह दूं कि ये एक विद्युत क्षेत्र है आपके पास, ठीक है ना, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है और इधर नेगेटिव चार्ज है, और यहाँ पे आपने एक चालक रख रखा है और उस चालक में ओनली पॉजिटिव चार्ज है, तो अब मुझे बताओ कि ये तो विद्युत क्षेत्र की दिशा है, ई वेक्टर की दिशा, तो इस पॉजिटिव चार्ज की दिशा क्या होगी, ये पॉजिटिव इस नेगेटिव की तरफ आकर्षित होगा, तो मतलब पॉजिटिव चार्ज भी इधर जाएगा। तो पॉजिटिव चार्ज हमेशा कहाँ जाता है, विद्युत क्षेत्र की दिशा में, मतलब पॉजिटिव चार्ज का अपवाह वेग विद्युत क्षेत्र की दिशा में ही होता है। पॉजिटिव चार्ज के लिए आप नेगेटिव साइन नहीं यूज कर सकते। वही चीज़ यहाँ पे है कि नेगेटिव चार्ज की दिशा तो विद्युत क्षेत्र के विपरीत होती है और पॉजिटिव चार्ज के अपवाह वेग की दिशा विद्युत क्षेत्र के समान होती है। ये चीज़ मैंने लिखी हुई है यहाँ पे। अब इस टॉपिक को आप प्लीज़ बुक से मत पढ़ना, मैं आपको स्पेशली बोल रहा हूँ। ये जो टॉपिक बुक से पढ़ने वाला होता है मैं कह देता हूँ बुक से पढ़ लो, आप इतना टॉपिक अच्छे तरीके से तैयार कर लो, इससे मैं गारंटी देता हूँ आपको बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक है। अगर फॉर्मूला आ जाए तो इस तरीके से उसको डराइव कर देना आप। अब नेक्स्ट इसमें देखो एग्जाम्पल नंबर है वन आपके पास। एग्जाम्पल नंबर वन में क्या दिया हुआ है कि एक तार से 20 माइक्रो एम्पियर की धारा 30 सेकंड तक बह रही है, तो ज्ञात कीजिए। आपको एक तार दी हुई है, एक एग्जाम्पल, ये बुक का एग्जाम्पल नहीं है बच्चों, ये आपको वैसे ही मैं एग्जाम्पल एक्स्ट्रा एग्जाम्पल करवा रहा हूँ, ठीक है ना। आज की, आज थोड़ा सा वीडियो में टाइम था तो मैंने कहा चलो एक आधा न्यूमेरिकल करा दे बच्चों को, और आज के टॉपिक से रिलेटेड भी नहीं है, अपवाह वेग वाला ऊपर वाला उतना ही था। तो इसमें क्या है, वैसे एग्जाम्पल है, मैंने और किसी बुक से उठाया हुआ है। 20 माइक्रो एम्पियर की धारा 30 सेकंड तक बह रही है, तो आप क्या ज्ञात करना है, दो चीज़ें, एक तो तार से स्थानांतरित आवेश यानी क्यू का मान, और एक तार से स्थानांतरित इलेक्ट्रॉन की संख्या यानी एन का मान आपको क्या करना है, ज्ञात करना है, ठीक है, क्यू और एन। तो सबसे पहले जो जो चीज़ें दी है वो लिख लो। सबसे पहले आपको विद्युत धारा आई का मान दिया हुआ है 20 म्यू एम्पियर, माइक्रो एम्पियर मतलब म्यू एम्पियर, तो 20 इंटू दस की पावर माइनस छः एम्पियर। समय आपको 30 सेकंड का दिया हुआ है, तो स्थानांतरित आवेश Q बराबर I T, Q बराबर I T हो जाएगा। जो जो चीज़ें दी है उससे निकाल लो, तो I into T यानी I into T, तो आई छः सौ इंटू दस की पावर माइनस छः, ये हो जाएगा छः इंटू दस की पावर माइनस चार कूलाम, ठीक है, ये आ जाएगा। अब दूसरी चीज़ आपसे क्या पूछी हुई है कि तार से स्थानांतरित इलेक्ट्रॉन की संख्या, भी तार से कितने इलेक्ट्रॉन गए, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या के लिए अब अपने पास आवेश है, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या आपने पहले चैप्टर का फॉर्मूला पढ़ा था। अब फिजिक्स में सबसे मेन चीज़ यही होती है, क्या होता है कि आपका कोई सा भी फॉर्मूला कहीं भी काम आ जाता है आपके। अब देखो Q बराबर एन ई फर्स्ट चैप्टर का फॉर्मूला है, ऊपर आपने न्यूटन की समीकरण लगाई V बराबर U plus A T, वो पिछली बार ग्यारहवीं में थी। तो आपको सारे फॉर्मूले इसमें याद रखने पड़ते हैं, कहीं का भी फॉर्मूला कहीं भी काम आ सकता है। तो Q बराबर एन ई से N बराबर क्या आ जाएगा, Q बटा ई आ जाएगा। तो N बराबर आपके पास ऊपर तो क्या लिखो छः इंटू दस की पावर माइनस चार और नीचे एक पॉइंट छः इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पॉइंट हटाओ ऊपर लग जाएगा साठ, और ये माइनस उन्नीस और ये माइनस चार, ये प्लस उन्नीस हो जाएगा, तो ऊपर जाके दस की पावर पंद्रह रह जाएगा। तो n बराबर तीन पॉइंट सात पाँच इंटू दस की पावर पंद्रह इलेक्ट्रॉन आपके पास क्या आ जाएगा आंसर। अब आप में से कई बच्चे सोचेंगे कि सर इलेक्ट्रॉन की जो संख्या वो पॉइंट में कैसे आ सकती है ये वाली। तो अब आप देखो साथ में दस की पावर लगी हुई है, तो ये एक पॉइंट में संख्या ना होके पूरी पूरी संख्या बनेगी। इसको 375 और साथ में आप यहाँ पे तेरह जीरो लगा सकते हो, और ऐसे करके तेरह जीरो इतने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये पॉइंट में के आप चक्कर में मत रहना कि ये पॉइंट में कैसे आ गई संख्या।
आ सकती है, लेकिन डायरेक्ट पॉइंट में नहीं आ सकती भी आप कह दो तीन पॉइंट सात पाँच इलेक्ट्रॉन, वो कभी भी संभव नहीं होगा, उसको लगभग आपको चार इलेक्ट्रॉन मानने पड़ेंगे। लेकिन जब साथ में दस की पावर आ रही है फिर आप उसको मान सकते हो, ठीक है ना। तो ये था बच्चों आपका आज का टॉपिक अपवाह वेग का। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है वो गतिशीलता रहेगा, अपना नेक्स्ट वीडियो में अपने discuss करेंगे। तो मुझे उम्मीद आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से हो रही होगी। वीडियोस थोड़ी सी छोटी मैं तभी बनाता हूँ तब, ताकि एक तो आपको रेगुलर वीडियो मिलती रहे, आपका रूटीन भी ना टूटे, मुझे भी बनाने में आसानी रहती है क्योंकि मेरे पास अब थोड़ा सा टाइम कम होता है पहले की तुलना में। तो अब क्या है कि वीडियो थोड़ी सी तभी मैंने शॉर्ट किया है कि उसको एडिट करना भी आसान रहता है। तो मिलते हैं बच्चों अपने नेक्स्ट वीडियो में। आप अपनी तैयारी अच्छे तरीके से जारी रखें, जो चीज़ आपको मैं करवाता हूँ वो लिख लिख के देखें, और जो बच्चे पहली बार वीडियो को देख रहे हैं वो Telegram चैनल ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। या फिर आप R B S E physics notes, बीच में कोई स्पेस नहीं है, उसको सर्च करके और Telegram पर मेरा चैनल ज्वाइन कर सकते हो, जहां इसके सारे पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे। तो मिलते हैं बच्चों अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day dear students. इसी तरह चैनल को प्यार देते रहें। Thank you.